पांचे मल्की खेतियान अगर परिशत के सफाई कर्मियों ने अपने वभिन मांगों को लेकर खेतियान आयप तैसिलदार को कलेक्टर की नाम से ग्यापन सौपा है जिसमें उन्होंने मुख की मांग समय पर वेतन होने की रखी सफाई कर्मियों को विसेश बत्ते के साथ साच की सेवाओ का लाब देना जैसे कच्राहत गाड़ी शामिल है बेगर कर्मचारियों को निवास है तू भूमी आबंटन सामाजिक मांगलिक भवन है तू भूमी का आबंटन एवं भूमी निर्मान इन सब सुविधाओं के अभाओं में उन्होंने अपना विरोध धर्जु कराया है तनका के बारे में दिया ये नगर परिशद केकिया में सर अधिकारी समय थे और दूसरी दो चार समय थे जो जाड़ू गाड़ी पावड़े यह हमें टाइम पर नहीं मिर रहे है सर जो कार्या करने बहुत दिक्कत दे रहे हैं सर हमने तो सेलेरी की मांग रखी है कि एक से पाच के बीच में हमारा वेतन किया जाए ताकि हमारी जो आर्तिक परस्तिती वो जादा खराब ना हो भवन करने जाते लोग हमारे लोगों को भवन नहीं देते फिर बरसात पानी में हम भायर साधी बियाओ करते गायत्री मंदिर में जाते महा लगन लगाते तो हम उठेंगे बटेंगे का हम ऐसा ही हमारा मुलना बहुत चोटा है किसके घर है किसके घर नहीं है सब जैसे अनासरी के बच्चे पड़े रहे थे 20-25-25 साल हो गए कई साल से बोलते जा रहे जगों की मांग करो जगों की जगों ने मिल रही तुम ढूंड के लाव का जाएंगे हम ढूंड ने हमारको में इत्ता माल में जगों ने देरे पर हमको भवन की विवस्ता तो कर दो तो उत्ते में हम कुष रहेंगे सिरिफister हमारको भवन होना मत भले जगों दो हम जैसे वैसे किराए से दीन निकाल लेंगे, गाओ गाओ सरकारी कर्मचारी के लिए कॉलनी है, अपने खेतिया में कभी कॉलनी नहीं है, बस ऐसे अना सरी के नोकरी कर रहे हैं, हम ऐसे कुछ मंगने जाते हैं, टोड़ आते हैं, चलो भगो यहां से तो निकलाते हैं, सरक्या करें, तुम ज्यादा बोलेंगे तो तुमारे को नए लोगों को बंद कर देंगे, इसको बंद कर देंगे, काई के बारे में बंद करेंगे, ये भी तो हमको मालूम चलना चाहें, लेटर बता देंगे, दुसरे लेटर बताते हैं, बस मेरी इतनी मांगे, दुसरा कुछ नह हमार को होना